नमस्कार, आप देख रहे हैं PRATHAM NYAY NEWS। इस समय पर हम खड़े हैं सीधी जिले के सिहावल विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पंचायत क्षेत्र डिहुली के आंगनवाड़ी केंद्र क्रमांक एक में। आप हमारे पीछे देख सकते हैं यह भवन की स्थिति है। अभी हमने आज़ाद भारत की पचहत्तरवीं स्वतंत्रता वर्षगांठ मनाई और बड़े ही धूमधाम से आपने, हमने, सभी ने इसको हर्षोल्लास के साथ मनाया। लेकिन यह इतनी दुखद तस्वीर है आज़ाद भारत की पचहत्तर वर्ष बीत जाने के बाद भी कि यहाँ पर बच्चों को, उन छोटे-छोटे ननिहालों को आंगनबाड़ी में भेजा जाता है, तरह-तरह की योजनाएँ लाई जाती हैं, उनको पोषण पदार्थ, खाद्य पदार्थ दिया जाता है। लेकिन यहाँ की स्थिति इतनी भीषण या भयावह है कि यहाँ पर हमें देखने से ऐसा लग रहा है, आप हमारे कैमरा से देख सकते हैं कि यह बिल्डिंग काफ़ी जर्जर हो चुकी है, काफ़ी पुरानी हो चुकी है और ऐसी स्थिति है कि यह कभी भी भरभरा कर गिर सकती है। यहाँ पर क्षेत्रीय विधायक भी हैं, सांसद भी हैं, भाजपा की सांसद हैं रीति पाठक जी और कांग्रेस के विधायक हैं कमलेश्वर पटेल जी। तो हम दोनों लोगों का यहाँ पर ध्यान आकृष्ट कराना चाहेंगे कि वह आएँ और इन क्षेत्रीय समस्याओं को देखें, क्योंकि जिस दिन कोई दुर्घटना होगी, हालाँकि यहाँ पर आंगनबाड़ी बिल्डिंग तो बनी है किंतु संचालित नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर स्थिति काफ़ी दयनीय है, किसी भी वक्त यहाँ पर बिल्डिंग भरभरा कर गिर सकती है, तो बच्चों के दबने की आशंका ज़्यादा जताई जा रही है। ऐसी स्थिति में हम यह हालाँकि जानने का प्रयास करेंगे कि वर्तमान में आंगनवाड़ी केंद्र कहाँ पर संचालित हो रही है, किंतु भाजपा के इस शासनकाल में भाजपा के जितने भी नेता हैं वह लगातार यह कोसते नजर आते हैं कि यह कांग्रेस की देन है, कांग्रेस के सरकार में ऐसा था, कांग्रेस की सरकार में वैसा था। तो चूंकि यहाँ पर भाजपा की सरकार है तो मैं उन सभी नेताओं से, उन सभी क्षेत्रीय नेताओं से मेरा यह सवाल है कि आखिर वह क्या कर रहे हैं। अगर भाजपा वोट बैंक की राजनीति नहीं कर रही है तो आखिर इन समस्याओं को वह कौन देखेगा? कौन वह व्यक्ति होगा? कौन वह भाजपा के स्थानीय नेता होंगे? क्या सिर्फ कुर्ता और पैजामा लटका लेने से विकास होने लगता है? मुद्दे बहुत अहम हैं, बहुत बड़े हैं।
आखिर कब तक इन ननिहालों के साथ इस तरह से खिलवाड़ होता रहेगा? तो हमारे साथ यहाँ पर स्थानीय लोग भी हैं, उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि यहाँ की वास्तविक सच्चाई क्या है। हम आपको दिखाएंगे, अपने छायाकार से कहेंगे कि वह यह उस बिल्डिंग के पीछे का हिस्सा है और इस हिस्से के निचले हिस्से में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पत्थर से इसकी बुनियाद बनी हुई थी वह निकल चुकी है। और यहाँ पर ये देखिए, एकदम यहाँ से एकदम होल हो चुका है, किसी भी वक्त यह बिल्डिंग गिर सकती है। तो यहाँ पर हमारे साथ कुछ स्थानीय लोग हैं, उनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर वर्तमान में यहाँ पर आंगनबाड़ी भवन कहाँ पर संचालित है। आंगनबाड़ी भवन डिहुली क्रमांक एक। तो सबसे पहले काका, क्या नाम है आपका? उधर देख के बताइए।
राम राम खिलावन सिंह।
राम खिलावन सिंह।
सिंह।
ये बताइए, यहाँ पर आंगनबाड़ी भवन ये कब बनी थी लगभग?
अरे हमके पंद्रह सोलह साल हो गए का।
पंद्रह सोलह वर्ष। ग्राम पंचायत ने बनवाया था,
ना पंचायत ने ठेकेदारी से बनी रही पंचायत चाहे पंचायत रहा पर ठेकेदार बनवाए।
ठेकेदार ठेकेदार ने बनवाया था। वर्तमान में आंगनबाड़ी भवन कहाँ पर संचालित है?
यहाँ पर है सामुदायिक भवन में एक कमरा में।
सामुदायिक भवन में।
हाँ।
अच्छा, यहाँ पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता आती हैं बराबर?
नहीं आंगनवाड़ी कार्यकर्ता आवत हैं।
अब आती हैं। क्या नाम है उनका?
गीता सिंह
गीता सिंह। कहाँ की हैं? अच्छा अच्छा, तीन नंबर की हैं, ढोली क्रमांक नंबर तीन।
तीन नंबर का।
बच्चों को पोषण आहार दिया जाता है।
बांटत हैं पोषण तो माने आवत है समूह।
कितने बजे खुलती है आंगनबाड़ी?
अरे हो गए ग्यारह बारह के अंदर माने खुल हाँ।
खुलती है। बंद कितने बजे होती है?
दो बजे।
दो बजे बंद हो जाती है।
दो
तो बच्चों को प्रतिदिन पोषण आहार दिया जाता है?
हाँ प्रतिदिन बुलाए के ले आवत है नहीं होते तो लड़कन के ले आवत हैं जो आवत हो तो दे दे देत हैं।
हाँ।
अब जब नहीं होते तो घरे पहुँचा।
अच्छा, हाँ ठीक है। हमारे साथ है एक काकी भी जुड़ी हुई हैं। क्या नाम है आपका?
हम बाबा नहीं जुड़ी हन कहाँ में हाँ नाव हमार है गऊ है बता दे हिंद का नाव है का हो।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ये बताइए, ये बताइए, ठीक है ठीक है, ये बताइए, आंगनबाड़ी यहाँ पर बराबर चलती है?
रह अब हम हमारा एक ठे पतोह है तो आवत ही तो हम देखी थे दादू।
हाँ।
अभी हम नहीं जानित कुछ। हमार पतोह है आंगनबाड़ी में तो रोज आवत ही रोज के बराबर थी इतवार भरे की नहीं आवत ही।
हम्म। चलिए, इनका कहना यह है कि इनकी बहू हैं इस आंगनबाड़ी में। हाँ। किस पद पर हैं आपकी बहू? किस पद पर?
कहाँ पर हाँ हो?
चलिए, सहायिका काका पीछे से बता रहे हैं कि इनकी बहू सहायिका है यहाँ पर।
सहाय
बहू का आपके नाम क्या है?
हाँ बता दे रहे हम जानते ही नहीं।
चलिए, इनके बहू का नाम इनको ये भी नहीं मालूम है।
ललता।
खैर, ये सयानी है तो इनका कोई दोष नहीं है।
नहीं ललता ललता।
हम आगे आपको यहीं बगल में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भी है, वो भी दिखाएं। अब आंगनबाड़ी भवन का निरीक्षण करने के बाद हम पहुँचे हैं जहाँ पर ये आप दिख रहे हैं, हमारे कैमरामैन दिखाएंगे। अगर हालांकि ये गेट बंद है तो कैमरा वहाँ तक नहीं पहुँच पाए, पाएगा, फिर भी हम अपने कैमरामैन से कहेंगे कि वह इस उप स्वास्थ्य केंद्र डिहुली की वर्तमान स्थिति को दिखाने का प्रयास करेंगे। शासन द्वारा, मध्य प्रदेश शासन द्वारा तथा यहाँ के स्थानीय विधायक और सांसद के द्वारा तमाम तरह की घोषणाएं की जाती हैं, यहाँ पर तरह तरह की योजनाएं लाई जाती हैं, किंतु जो वास्तविक हकीकत है वह हम आपको ग्राउंड जीरो पर आके दिखा रहे हैं। यह उप स्वास्थ्य केंद्र डिहुली है, यहाँ पर कभी ताला नहीं खुलता है। तो आप सोच सकते हैं कि यहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्था कितनी भयावह है। हमारे साथ ये जो काका जुड़े हैं इनसे हम जानेंगे। काका ये बताइए कि ये उप स्वास्थ्य केंद्र डिहुली का यह गेट कितने दिन खुलता है?
अब मांग जहिया दवाई ववाई पियावे के रहत है तहिया आवत हैं खोलत हैं।
जी। यहाँ पर कौन है डॉक्टर पदस्थ?
डॉक्टर नहीं जाने नर्स हैं एक जने।
कौन है?
और सोनी आई ही लेकिन ना तो नहीं जानी।
प्रतिदिन नहीं आती हैं?
प्रतिदिन नहीं आवती कि तो डेली आवत हैं।
जी जी।
हाँ दर दवाई जहिया।
तो यहाँ पर दवा ववा उपलब्ध रहती है?
अब अंदर तो दवा हम नहीं देखिला कि रात पियावे आवत हैं।
नहीं नहीं, हमारे कहने का मतलब अगर कोई बीमार हुआ यहाँ पर, मान लीजिए आपके घर में कोई बीमार हुआ, आप कहाँ जाते हैं?
हाँ। हाँ हाँ। हमें लिया।
अमिलिया जाते हैं।
हाँ।
अच्छा, मतलब यहाँ पर कोई दवा की व्यवस्था नहीं है।
हाँ कोई नहीं।
हमारे साथ पीछे से एक सज्जन है, वो भी बोल रहे हैं। क्या कहना चाहते हैं आप? क्या नाम है आपका?
और मेरा अनिल कुमार पटेल नाम है।
हाँ, क्या कहना चाहते हैं आप?
कोई दवा नहीं रहती बच्चों को पिलाने की दवा रहती है बस।
मतलब चिकित्सा संबंधी कोई यहाँ पर दवाएं उपलब्ध नहीं रहती हैं, न ही यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग का कोई स्टाफ यहाँ पर रहता है।
कोई दवा कोई दवा ना कोई दवा नहीं रहता।
चलिए, कितने दिन यहाँ पर नर्स आती हैं?
नर्स वही है हफ़्ता में आती है या फिर पंद्रह दिन में।
हफ्ता या पंद्रह दिन में यहाँ का ताला खुलता है।
खुलता।
तो ये देखिए, ये डिहुली ग्राम पंचायत में आंगनबाड़ी भवन और यहाँ पर उप स्वास्थ्य केंद्र की यहाँ पर ये स्थिति है। तो ये बताइए, अभी तक आज मंगलवार का दिन है, बच्चों को पोषण आहार वितरित करने का आज, आज विशेष दिन होता है मंगलवार को, तो अभी तक तो यहाँ पर आपकी ये जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है वो तो नहीं आई हैं।
हाँ आप अब तो नहीं आई हैं यहाँ।
हम्म।
तो कब?
स्व सहायता समूह बराबर यहाँ पर देता है बच्चों को पोषण आहार?
नहीं समूह वाले नहीं आवत हैं।
हाँ।
समूह के जी अध्यक्ष है वो पहुँचावत है।
हाँ हाँ हाँ, वो पहुँचाते हैं। क्या क्या देते हैं?
हाँ। अब देखिए खाना ले आए फिर जैन जैसन मागिन माने कि आइटम ही तो देत हैं।
हाँ, देते हैं।
अब यहाँ रोज चेक करे बने ही नहीं आवत कि आज का है का नहीं आए।
नहीं तो बच्चे तो बताते होंगे ना कि आज हमने ये पाया, आज हमने ये पाया।
हाँ। अब बच्चे हमारे घरे का है नहीं छोट छोट तब का बताई।